हेलो, स्वागत है आपका free GK के चैनल पे। मेरा नाम है किरण भावर। आज के इस वीडियो में हम chandrayaan 3 से जुड़े हुए इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज कवर करेंगे। साथ में चंद्रयान 1, चंद्रयान 2 और इसरो से जुड़े हुए भी बहुत सारे क्वेश्चंस कवर करेंगे। वीडियो को ध्यान से देखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन 100% एग्जाम में पूछे जाएंगे। Trending topics है, काफ़ी ज़्यादा डिमांड में है। चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है, chandrayaan 3 कहाँ से लॉन्च किया गया? देखिए, यह लॉन्च किया गया है सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा से। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, chandrayaan 3 चंद्रमा के किस हिस्से पर उतारा जाएगा? यह किस हिस्से पर उतारा जाएगा? चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर उतारा जाएगा। चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर यह उतारा जाएगा। नेक्स्ट है, मिशन चंद्रयान 3 कब लॉन्च किया गया है? देखिए, आज ही के दिन, यह भारत देश के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण दिन है। आज ही के दिन 14 जुलाई 2023 को chandrayaan 3 launch किया गया है। सफलतापूर्वक लॉन्च आज कर दिया गया है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिशन चंद्रयान 3 का उद्देश्य क्या है? देखिए, क्यों लॉन्च किया गया है? चंद्रमा पर, चंद्रमा की सतह पर सुरक्षित और सॉफ्ट लैंडिंग का प्रदर्शन कराने के लिए यह लॉन्च किया गया है। ठीक है, देखिए चंद्रयान जो 2 था वह असफल हो चुका है, तो अब जो chandrayaan 3 है इसका मुख्य उद्देश्य तो यही है कि दक्षिणी ध्रुव पर चंद्रमा की सतह पर सुरक्षित और सॉफ्ट लैंडिंग का प्रदर्शन करना है। रोवर को चंद्रमा की सतह पर चलते हुए दिखाना है और लैंडर और रोवर के माध्यम से चंद्रमा की सतह का वैज्ञानिक अध्ययन करना है। आंसर होगा ऑप्शन डी वाला, उपरोक्त सभी, ये तीनों ऑप्शन बिल्कुल सही हैं। नेक्स्ट है, chandrayaan 3 को किस रॉकेट की मदद से लॉन्च किया गया है? देखिए, इसे लॉन्च किया गया है L V M three M four से। L V M three M four से chandrayaan 3 को लॉन्च किया गया है। यह रॉकेट का नाम है, ध्यान दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, मिशन चंद्रयान 3 के लैंडर का नाम क्या रखा गया है? देखिए, यह है लैंडर और यह है रोवर। लैंडर का नाम क्या रखा गया है? याद रखिएगा, लैंडर का नाम है विक्रम, विक्रम नाम है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है, मिशन चंद्रयान 3 के रोवर का नाम क्या है? रोवर का नाम है प्रज्ञान। रोवर का नाम क्या है? प्रज्ञान है। नेक्स्ट, chandrayaan 3 को कहाँ से प्रक्षेपित किया गया है? यह श्रीहरिकोटा सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से। और ये कहाँ पर है? आ, ये कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश में है, याद रखिएगा। देखिए अगला सवाल है, सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र कहाँ स्थित है? यह स्थित है आंध्र प्रदेश में। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिशन चंद्रयान 3 को किस संस्था ने लॉन्च किया है? कौन सी संस्था ने लॉन्च किया है? इसरो ने। इसरो ने लॉन्च किया है। इसरो से जुड़े हुए बहुत सारे क्वेश्चंस हम कवर करने वाले हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। chandrayaan 3 का लैंडर और रोवर चंद्रमा के किस हिस्से पर उतारा जाएगा? किस हिस्से पर उतारा जाएगा? ठीक है, यह उतारा जाएगा दक्षिणी ध्रुव पर। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट, ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रमा की सतह पर अपना सफलतापूर्वक चंद्रयान मिशन उतारने वाला भारत कौन सा देश बन जाएगा? भारत होगा चौथे नंबर का देश। लेकिन ध्यान दीजिएगा, अगर यह दक्षिणी ध्रुव पर सफलतापूर्वक उतार दिया जाएगा तो ऐसा करने वाला भारत देश प्रथम होगा।
दक्षिणी ध्रुव पर उतारने वाला पहला देश होगा हमारा भारत देश, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है chandrayaan 3 चंद्रमा की सतह पर कब उतरेगा? देखिए आज 14 जुलाई 2023 को लॉन्च किया गया है और यह 23 या 24 अगस्त 2023 को चंद्रमा की सतह पर सफलतापूर्वक उतर जाएगा। नेक्स्ट है भारत में अंतरिक्ष कार्यक्रम कब शुरू किया गया? इसकी शुरुआत हुई है 1962 से। 1962 से भारत में अंतरिक्ष कार्यक्रम शुरू किया गया है। नेक्स्ट है अंतरिक्ष विभाग आयोग की स्थापना कब हुई है? अंतरिक्ष विभाग की स्थापना हुई है 1972 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है फुल फॉर्म क्या है पीएसएलवी का? ये सब व्हीकल्स हैं, इनके फुल फॉर्म्स क्या है? व्हीकल्स में जिससे लॉन्च किया जाता है। देखिए इसका फुल फॉर्म होता है polar satellite launch vehicle. Next question है full form of GSLV, इसका फुल फॉर्म है geo synchronise satellite launch vehicle. Next है भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक किसे कहा जाता है? भारतीय अंतरिक्ष भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक है doctor Vikram Vikram Sarabhai, doctor Vikram Sarabhai. Next question है भारतीय मिसाइल कार्यक्रम के जनक किसे कहते हैं? आंसर होगा इसमें से ऑप्शन डी वाला, doctor APJ Abdul Kalam. Doctor APJ Abdul Kalam है भारतीय मिसाइल कार्यक्रम के जनक। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसरो की स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई है, याद रखिएगा, 15 अगस्त 1969 में। 15 अगस्त 1969 में इसरो की स्थापना हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अंतरिक्ष में जाने वाला प्रथम जानवर कौन सा था? देखिए प्रथम जानवर है लाइका। लाइका अंतरिक्ष में जाने वाली पहली जानवर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अंतरिक्ष में पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति कौन है? आंसर क्या होगा इसमें से? याद रखिएगा ऑप्शन डी सही है, मेजर मेजर यूरी गगारिन, जो सोवियत संघ से हैं, 1961 में अंतरिक्ष में पहुंचने वाले पहले व्यक्ति बने हैं। नेक्स्ट है अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम महिला कौन है? महिला का नाम याद रखिएगा वैलेंटीना तेरेश्कोवा, ये ये भी सोवियत संघ से हैं, 1963 में अंतरिक्ष में जाने वाली पहली महिला हैं। नेक्स्ट है अंतरिक्ष में तैरने वाले प्रथम व्यक्ति कौन है? तैरने की हम बात करें तो आंसर होगा ऑप्शन बी वाला एलेक्सी लियोनोव, ये सोवियत संघ से हैं ये भी, और ये 1965 में अंतरिक्ष में तैरने वाले पहले व्यक्ति बने थे। नेक्स्ट है अंतरिक्ष में तैरने वाली प्रथम महिला कौन है? देखिए क्वेश्चन इसी तरह से एग्जाम में आते हैं, पुरुष का नाम पहले पूछ लिया जाता है या फिर महिला का नाम पहले कौन है ऐसा पूछा जाता है। ओके, आंसर होगा इसमें ऑप्शन डी वाला स्वेतलाना सवित्स्काया इनका नाम है, जो अंतरिक्ष में तैरने वाली प्रथम महिला बनी है। नेक्स्ट है अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम एशियाई कौन है? एशियाई की हम बात करें तो ये है फाम तुआन पे, फाम तुआन पे हैं अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम एशियाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है अंतरिक्ष में जाने वाला प्रथम भारतीय कौन है? बताइए आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी वाला सही है, राकेश शर्मा। 3 अप्रैल 1984 को अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम भारतीय व्यक्ति बने हैं राकेश शर्मा, 3 अप्रैल 1984 में। नेक्स्ट है अंतरिक्ष में प्रवेश करने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन है? प्रथम भारतीय महिला कौन है? कल्पना चावला है, हरियाणा 1997।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाधिक समय तक अंतरिक्ष में रहने वाली महिला कौन है? नाम है इनका क्रिस्टीना कोच। 2020 में 328 डेज के लिए रही थी। नेक्स्ट है, प्रथम मानव रहित अंतरिक्ष यान कौन सा है? यह है लूना 16, प्रथम मानव रहित अंतरिक्ष यान। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का प्रथम चालक रहित यान कौन सा है? वह है लक्ष्य। भारत का प्रथम चालक रहित यान लक्ष्य है। नेक्स्ट है, चंद्रमा पर उतरने वाला प्रथम चालक, चालक विहीन अंतरिक्ष यान कौन सा है? वह है लूना 9। चंद्रमा पर उतरने वाला प्रथम चालक विहीन अंतरिक्ष यान है लूना 9। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रमा पर पैर रखने वाला प्रथम व्यक्ति कौन है? सभी जानते होंगे इनका नाम नील आर्मस्ट्रांग। देखिए डेट याद रखनी आपको, ये अमेरिका के हैं, 21 जुलाई 1969। 1969 में चंद्रमा की सतह पर पहली बार पैर रखा था नील आर्मस्ट्रांग ने। नेक्स्ट है, चंद्रमा पर मानव को पहुंचाने वाला प्रथम अंतरिक्ष यान कौन सा है? वह है अपोलो 11। चंद्रमा पर मानव को पहुंचाने वाला प्रथम अंतरिक्ष यान। नेक्स्ट है, चंद्रमा पर मानव भेजने वाला प्रथम देश कौन सा है? देश है संयुक्त राज्य अमेरिका, क्योंकि नील आर्मस्ट्रांग जो है ये अमेरिका देश के ही है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, प्रथम अंतरिक्ष पर्यटन, पर्यटक कौन बने हैं? ये है डेनिस टीटो, यूएसए से हैं डेनिस टीटो, ये प्रथम अंतरिक्ष पर्यटक थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, पहली महिला अंतरिक्ष पर्यटक कौन है? महिला की हम बात करें तो महिला है अनुसेह अंसारी, अनुसेह अंसारी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। प्रथम अंतरिक्ष शटल भेजने वाला देश कौन सा है? वह है कोलम, कोलंबिया, यूएसए, प्रथम अंतरिक्ष शटल भेजने वाला देश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंगल पर उतरने वाला प्रथम यान कौन सा है? इसमें आंसर होगा ऑप्शन ए वाला, वाइकिंग वन। वाइकिंग वन है मंगल पर उतरने वाला प्रथम यान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अंतरिक्ष में प्रक्षेपित प्रथम उपग्रह का नाम बताइए। वह है स्पुतनिक वन, सोवियत संघ द्वारा प्रक्षेपित किया गया था प्रथम उपग्रह 1957 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, प्रथम भारतीय उपग्रह कौन सा है? वह है आर्यभट्ट। प्रथम भारतीय उपग्रह कौन सा है? आर्यभट्ट है। 19 अप्रैल 1975 को सोवियत संघ से प्रक्षेपित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय सुदूर संवेदी एजेंसी कहाँ पर है? यह है हैदराबाद में, राष्ट्रीय सुदूर संवेदी एजेंसी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, Indian Institute of Remote Sensing संस्थान कहाँ है? यह है देहरादून में। भारतीय सुदूर संवेदन संस्थान कहाँ पर है? देहरादून में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहाँ है? यह स्थित है त्रिवेंद्रम में। त्रिवेंद्रम, त्रिवेंद्रम में है विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र कहाँ स्थित है? यह स्थित है श्रीहरिकोटा, आंध्र प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अंतरिक्ष उपयोग केंद्र कहाँ है? यह स्थित है अहमदाबाद में, अंतरिक्ष उपयोग केंद्र। आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला मौसम उपग्रह कौन सा है? भारत का पहला मौसम उपग्रह कौन सा है? उपग्रह कौन सा है? मेटसेट। कई बार यह क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है। भारत का पहला मौसम उपग्रह कौन सा है? मेटसेट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का प्रथम कृत्रिम उपग्रह कौन सा है? यह है रोहिणी। रोहिणी भारत का प्रथम कृत्रिम उपग्रह है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का प्रथम संचार उपग्रह कौन सा है? आंसर होगा इसमें से ऑप्शन ए वाला, एप्पल। भारत का प्रथम संचार उपग्रह कौन सा है? एप्पल है। देखिए वीडियो थोड़ी सी फास्ट हो रही है क्योंकि पहले ही मैं लेट हो चुकी हूँ अपलोड करने में। नेक्स्ट है, भारत का प्रथम चंद्रयान वन कब सफलतापूर्वक लॉन्च हुआ है? देखिए अब हम यहाँ पर चंद्रयान वन, चंद्रयान टू से रिलेटेड क्वेश्चंस करेंगे। chandrayaan 3 से रिलेटेड जितने क्वेश्चंस हैं जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है उनको हमने कवर कर लिए हैं। आगे बढ़ते हैं, अब हम यहाँ से क्वेश्चन कवर करेंगे चंद्रयान वन से रिलेटेड। देखिए देखिए टू थाउजेंड एट में, टू थाउजेंड एट में भारत का प्रथम चंद्रयान वन सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया था। भारत का दूसरा चंद्र मिशन कब सफलतापूर्वक लॉन्च हुआ? इसमें से आंसर होगा ऑप्शन डी वाला, चंद्रयान टू। देखिए ये जो चंद्रयान है इसका नाम पहले एक्चुअली सिर्फ चंद्रयान ही रखा गया था, लेकिन चंद्रयान वन उसका नाम जब पड़ा जब चंद्रयान टू को लॉन्च किया गया, तब उसको चंद्रयान वन नाम दे दिया गया और इसको चंद्रयान टू दे दिया गया, है ना। 2019 में चंद्रयान टू को सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया था। देखिए अब यहाँ पर हम वैज्ञानिक एवं अनुसंधान संगठनों के प्रमुखों के नाम कवर करेंगे। यहाँ से क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन के अध्यक्ष कौन है? अभी वर्तमान में है एस सोमनाथ, नाम याद रखिएगा इनका। इसरो के अध्यक्ष कौन है? एस सोमनाथ है। नेक्स्ट है, परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष कौन है? याद रखिएगा अजीत कुमार मोहंती हैं अभी वर्तमान में परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड के अध्यक्ष कौन है? नाम याद रखिएगा दिनेश कुमार शुक्ला परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड के अध्यक्ष हैं। अगला सवाल है, भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र के निदेशक कौन है? इसका आंसर होगा यहाँ पर ऑप्शन, इसका आंसर होगा ऑप्शन सी वाला, अजीत कुमार मोहंती। अजीत कुमार मोहंती है भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र के निदेशक। नेक्स्ट है, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन के अध्यक्ष कौन है? इसका आंसर होगा यहाँ पर ऑप्शन डी वाला, समीर वी कामत। समीर वी कामत है रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन के अध्यक्ष। चलिए आगे बढ़ेंगे। देखिए यह सवाल पूछा गया था सन 2022 के एग्जाम में यह सवाल आया था। वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद के महानिदेशक कौन हैं?
आंसर गेस कीजिए। ऑप्शन बी वाला सही होगा, नला थम्बी कलाई सेल्वी वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद की महानिदेशक है और इस पद पर रहने वाली यह प्रथम महिला है, याद रखिएगा। इसलिए यह क्वेश्चन पूछा गया था क्योंकि यह प्रथम महिला है इस पद पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, औद्योगिक एवं विकास अनुसंधान परिषद के अध्यक्ष कौन है? इसका आंसर होगा ऑप्शन डी वाला, टी रामासामी है औद्योगिक एवं विकास अनुसंधान परिषद के अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र के निदेशक कौन है? याद रखिएगा डॉक्टर उन्नी कृष्णन, डॉक्टर उन्नी कृष्णन नायर हैं विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र के निदेशक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसरो ने भारत का पहला चंद्रयान, चंद्रयान वन लॉन्च किया। कब लॉन्च किया है? याद रखिएगा अक्टूबर 2008 में। अक्टूबर 2008 में इसरो ने भारत का पहला चंद्रयान वन लॉन्च किया था। चंद्रयान वन कहाँ से लॉन्च किया गया था? याद रखिएगा विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र, यह है तिरुवनंतपुरम में है विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र, वहाँ से चंद्रयान वन को लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट है, मिशन चंद्रयान टू कब लॉन्च किया गया था? यह लॉन्च किया गया था 22 जुलाई 2019 में। 22 जुलाई 2019 में मिशन चंद्रयान टू लॉन्च किया गया था। देखिए कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स। मिशन चंद्रयान टू को 22 जुलाई 2019 को दोपहर 2:43 बजे श्रीहरिकोटा से लॉन्च किया गया। मिशन चंद्रयान टू का उद्देश्य क्या था? इसका उद्देश्य था चंद्रमा के सतह, ऊपरी सतह की जांच करना, चट्टानों में खनिज पदार्थों की जांच करना, जल की उपस्थिति का पता लगाना। ये जो चंद्रयान टू था, जो चंद्रमा की सतह पर सफलतापूर्वक लॉन्च नहीं हो पाया, जिससे जो कनेक्शन था वो डिस्कनेक्ट हो गया था, इसकी वजह से इसी को ही थोड़ा सा और अच्छा करके chandrayaan 3 को लॉन्च किया गया है। लेकिन इसका उद्देश्य अब थोड़े से अलग है, ध्यान दीजिएगा, है ना। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी वाला, उपरोक्त सभी। ये सारे उद्देश्य थे चंद्रयान टू के। नेक्स्ट है, चंद्रयान टू को किस रॉकेट की मदद से लॉन्च किया गया था? वह रॉकेट कौन सा था? वह था G S L V M K three. G S L V M K three से चंद्रयान टू को लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट है, चंद्रयान टू को कहाँ से प्रक्षेपित किया गया था? इसको, इसको लॉन्च किया गया था सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा रेंज से, ठीक है, जहाँ से भी चंद्रयान थ्री को लॉन्च किया गया है वहीं से ही चंद्रयान टू को लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट है, सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र कहाँ पर है? चलिए बताइए कहाँ पर है? यह आंध्र प्रदेश में ना। आंसर होगा ऑप्शन सी वाला। आगे बढ़ेंगे, निम्न में से कौन मिशन चंद्रयान टू के हिस्से हैं? तो वह है ऑर्बिटर, लैंडर और रोवर। आंसर होगा ऑप्शन डी वाला। नेक्स्ट है, मिशन चंद्रयान टू के लैंडर का नाम क्या रखा गया था? तो देखिए इन दोनों के नाम, जो chandrayaan 3 है और टू है, उनके नाम सेम ही है। लैंडर टू का नाम है विक्रम और याद रखिएगा चंद्रयान टू के रोवर का नाम है प्रज्ञान। नेक्स्ट है, चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर भारत अपना रोवर उतारने वाला कौन सा देश बन जाएगा अगर यह सफलतापूर्वक वहाँ पर लैंडिंग कर देता है, लैंड हो जाता है, तो ऐसा करने वाला पहला देश होगा हमारा भारत देश, है ना। कौन से ध्रुव पर, यह याद रखना है आपको, दक्षिणी ध्रुव आपसे पूछा है। चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर भारत अगर अपना रोवर उतारने में सफल हो जाएगा तो ऐसा करने वाला भारत देश पहला देश होगा। नेक्स्ट है, रॉकेट मैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? के सिवन, के सिवान को कहा जाता है rocket man of India, K Sivan को। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिशन चंद्रयान वन के लॉन्च के समय इसरो के अध्यक्ष कौन थे? इसके अध्यक्ष उस समय थे जी माधवन नायर। मिशन चंद्रयान वन के लॉन्च के समय इसके अध्यक्ष कौन थे? इसरो के अध्यक्ष जी माधवन नायर। नेक्स्ट है, भारत का अंतरिक्ष मंत्रालय किसके पास है? यह है नरेंद्र मोदी, जो देश के अभी वर्तमान के प्रधानमंत्री हैं, उनके पास है अंतरिक्ष मंत्रालय। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह कौन सा है? सभी जानते होंगे, चंद्रमा। नेक्स्ट है, चंद्रमा की सतह और उसकी आंतरिक स्थिति का अध्ययन करने वाला विज्ञान क्या कहलाता है? इस विज्ञान को हम कहते हैं सेलेनोलॉजी। सेलेनोलॉजी कहते हैं चंद्रमा की सतह और उसकी आंतरिक स्थिति का अध्ययन करने वाला विज्ञान को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, चंद्रमा का प्रकाश पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है? वैसे इसका खुद का तो प्रकाश नहीं है, लेकिन जब सन की किरणें उसके ऊपर गिरती है और जब वो रिफ्लेक्ट होकर आती है तो उसमें समय लगता है 1.3 सेकेंड, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, इसरो का चंद्रयान मिशन, तीनों को कवर कर लेते हैं एक बार ताकि आपका रिवीजन हो जाए। चंद्रयान वन जो है मिशन, यह 22 अक्टूबर 2008 को लॉन्च किया गया था। चंद्रयान टू जो मिशन है यह 22 जुलाई 2019 को लॉन्च किया गया। chandrayaan 3 जो मिशन है यह 14 जुलाई 2023 आज ही के दिन लॉन्च किया गया है सफलतापूर्वक, ठीक है। और ये 23 24 अगस्त को चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर पहुंच जाएगा और हम सभी मिलकर के यह दुआ करते हैं कि यह सफलतापूर्वक लॉन्च हो जाए, ठीक है। सफलतापूर्वक लॉन्च तो हो चुका है, लैंड हो जाए। चलिए आज की वीडियो में इतना ही। आई होप आज की वीडियो आप सभी लोगों को पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आई है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, बेल नोटिफिकेशन आइकन पर ऑल प्रेस ज़रूर कर देना। लास्ट में एक क्वेश्चन आपसे ऐसे ही पूछा है जिसका आंसर आप कमेंट करके बताइएगा, इसरो का मुख्यालय कहाँ पर है? ठीक है, ये क्वेश्चन यहाँ पर नहीं कवर हो पाया, आपको कमेंट करके बताना है। नहीं पता है तो प्लीज़ आप सर्च ज़रूर कीजिएगा। चलिए आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर पसंद आई है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करना, बेल नोटिफिकेशन आइकन को ऑल प्रेस जरूर कर लेना। Thank you.